हेलो पढ़ाकूओ, वाच्छ अप तो आज हम स्टार्ट कर रहे Computer Organization & Architecture का Lecture No.2 Last lecture में हमने क्या लेखा था Last lecture में हमने देखा था introduction, थोड़ा सा introduction कर लिया था कि Computer Organization है क्या, इसमें हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं और इसमें हम CPU Architecture Memory Management Bus System Architecture, Indian System अगर आपको इसमें देखना हैं तो प्लीज जाएं और इसको देख लें मैं लिंक डिस्क्रिप्शिन में डाल दूगा Best of luck अब हम आज क्या पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ने वाले हैं क्या Boots Multiplication, तक Boots Multiplication तो काफी बड़ा topic आपने आप में हैं इससे पहले हम Multiplication इसके इसमें जूज होने वाले operator से हो देखने वाले हैं तो आज की class स्टार्ट करते हैं उससे वाल अथव बड़ा सा प्रमोशन हो जाए My name is Nishant और आप देख रहे हो The Experts at The आपका प्यारा channel तो Multiplication स्टार्ट करने से पहले ही हम देख सें कुछ operations कौन-कौन से? Shift & Rotate Shift क्या? एक से इधर से Shift हो लिए Rotate जी भूम के वाप इससे वहीं आगए एक circle जैसा देखेंगे तो पहले shift operation Shift में जैसे कि हम कुछ देखें या तो number ऐसे shift हो जाए या number ऐसे shift हो जाए और पीछे shift में क्या आएगा? 0 की 1 हम shift में पीछे 0 append करते हैं तो अगर हम इसको shift कर रहे हैं ऐसे तो यह तो बाहर 1, 0, 1, 0, 1 & 0 देखो यह digit बाहर हो गई, यह खतम बागी जो number बचा अब यह number बचा इसे कहते हम shifting यह कितने तरह की होती है किस तरह की होती है, अब हम देखने वाले हैं तो चलो देखते है shift operation क्या होता है while execution instruction data bits are moved into left or right direction with loss यह इसमें loss होता है जैसे कि हम देखा था क्या यह जो bit थी यह वाली bit थी यह गायब loss हो गई इसके बाद हम इसका पता नहीं यह कहां जा रही है कहां है कि नहीं है, नहीं है it is lost अब इसके type भी देख लेते है type कितने होते है, 2 कैसे? एक होता logical shift, एक होता arithmetic shift यह भी हम देखेंगे किस तरह से होते हैं अब shift में कौन से होते हैं logical shift left, logical shift right यह left में shift हो, यह right में shift हो अरे यह उट बोल जा logical shift में क्या होता है, in logical shift operation data bits are moved into left or right direction including the sign bit that means sign bit कौन सी होती है, हमारी sign bit होती है, msb जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ किसमे 2s complement notation में sign bit किसके एक्सिट कौन सी होती है, msb sign bit किसके एक्सिट करता है only negative numbers का अगर हम positive number के 2s complement निगा लेंगा तो यह क्या हो गया sign bit sign bit और 1, 1, 1 इसको चड़ो यह 1, 0, 1 फिर sign bit के extension की बाता जाएगी अब simply ऐसी बात करते है 1, 2, 3, 4, 5, 6 bit ले लेते हैं and 0 and 1, let us see it is a number तो अगर हम इसको shift कर रहे हैं left, तो क्या होगा यह इधर, यह इधर, यह इधर, यह इधर यह इधर अगर यहां भी तो था कुछ so let us say it is 1 यह इधर, यह इधर and यह इधर अब यह वाली bit loss होगी अब यह कैसा sign bit अब इसमें तो coincidentally यह भी 1 ही है अगर let us say it is 101010 ऐसा कोई number होता यह इधर कोई number होता तो क्या होता, shifting में यह shift इधर हुआ यह यहां पे 0 आ गया यहां पे 1 आ गया यहां पे 0 आ गया यहां पे 1 आ गया यहां पे फिर से 0 आ गया तो अब देखो, जो 101010 नंबर था अब यह negative number से position number बन गया तो यह क्या यह सही है तो इसलिए हमने arithmetic number में यह यूज नहीं करते हैं यह या तो unsigned numbers में यूज हो सकते हैं या फिर serial communication of data serial communication of data हाँ यह रहा, देखो serial communication of data इसमें यूज कर सकते हैं यह जो shift हो के बाद digit नहां पर आ रही है जैसे कि यह था 101010 तो पहले यह shift आ गई हमने यह read कर लिए उसके बाद 0 फिर 1 फिर 0 और last में क्या क्या प्रेंट होता जा रहा है 0000 जब सारा number 0 हो जाएगा तो मतलब सारा number तो नहीं हमारा data transfer हो चुका है तो इस serial data communication में ऐसा हो गया hmm अब यह हमने क्या पढ़ा shift logical shift अब यह कितने तरह के होते हैं यह तो shift left यह shift right shift left यह shift right अब इसमें क्या इसमें क्या बताना shift left right में जो data left की तरफ shift हो जाए उसे left shift जैसे कि यह ladder से यह एक number है shift कर रहें तो क्या रहा है यह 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 digit यह यह आ चुकिये है यह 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 digit यह आ चुकिये है नड़ यह पर क्या append होगा append किसे करते हैं append करते है 0 से तो यह number आपका अब register में है register बहुल लो जहां भी store का रखा है 0101 यह वाला नमबर आचुका चो पहले था 1010 इसके बाद एक एक राइट शिफ्ट के बाद आप अब देखते हैं लेफ्ट शिफ्ट लेफ्ट फ़ेस दम पहले देखी चुकिया है दुबारद देख लेते हैं 1010 अब क्या करना है इसको इधर शिफ्ट करना है तो यह इदर आ गया, यह 1, यह यहां गया, 0, यह यहां गया, 1, यह यहां गया, 0, 0, 0 यहां यहां, 0, तो यह नंबर आपके वाग बच्छा हुआ, यह loss हो गया, loss of data, इसे कहते हैं, logical shift left, left logical shift अब हम बत करेंगे, किसकी, अब हम बत करेंगे, arithmetic shift, arithmetic shift, arithmetic shift में क्या होता है, देखो आभी arithmetic ही बात आ रही है, इसमें sign bit maintain रहने वाली है, इसमें क्या होगा, sign bit maintain रहेगी, बाकी, क्या कहते हैं, shift operation तो ऐसी होगा, लेकि sign bit को हम change नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि arithmetic की बात है, क्यों किसी अगर एक number negative है, अब उसमें shift operation लगा रहे हैं, तो वो number must be negative, number negative ही रहना चाहिए, अगर number positive है, तो number positive ही रहना चाहिए, negative नहीं हो जा नहीं होती, and in arithmetic shift operation, bits are moved from that, ठीक है, तो ये तो same, ये points तो same ही है, बट ये points तो different है, ये वाला, इसमें क्या करें हमने, difference आ गया, कैसे आया, की, MSB remains constant, it does not change by shift operator, कैसे होगा, देख लेजे हैं, देख लेजे हैं, देख लेजे हैं, arithmetic shift operation and logical shift operation both are same, because no data lost in the middle operator, हम जी, अगर हम बात shift operation की, yeah, से, यहा, से, यहा, से, यहां से, यहा, से, तो या तो ये data, ये वाली bit loss हो रही है, ये वाली bit loss हो रही है, के in between तो कोई bit loss ही नहीं हो रही, तो, in generally same है है, बट इनमें एक ही different है, क्या MSB का, MSB shift किस में होती है, logical में, और किस में shift नहीं होती, arithmetic में, okay, तो चलो, आग कि आध़ी ही बुल लेए अपने स्काइग और कुछ तो अर्थमेटिक शिफ लेफ्ट एंड अर्थमेटिक शिफ्ट राइट वही पहले जैसा ही देख लेते हैं लिफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट क्या होता है यह रहा हमरा नंबर इसमें थोड़ ऐसा बड़ा रखें आई हाई यह थोड़ा चुड़ा होगा है Let us say 1 0 1 0 1 Let us say this is a number यह क्या है जी M है ऐसे B इसको तो हम छेड़ी नहीं सकते इसको हाथ लगाना पाप है पाप पाप अगर हम इसको left shift कर रहे तो यह क्या हुआ देखो left shift में बताती है 1 1 0 1 0 1 तो यह अपना number यह MSV यह 2 जी अब यह क्या हुआ इस लोस्ट यह लोस्ट होगी स्वाद यह वाली एंड यह यहां पे यह यहां पे यह यहां पे यह यहां पे क्या हुआ 1 0 1 0 1 1 and last में क्या append होगा last में पेंड जीरो last में पेंड होगे 0 okay yes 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 तो MSV तो इसकी one ही रही one अब यह क्या हो गया number किसके बाद after right sorry left shift अब इसमें right shift हम देखे हैं तो बड़ा ही important सा concept है right shift one one zero one zero one इसमें क्या हुआ अब shift करके देखो इसको और shift करने के बाद आप देखो क्या आएगा एक बात तो confirm है यह bit तो same ही रहने वाली है यह bit तो change होने वाली है नहीं इसको तो हाथ लगाना पाप है MSV क्या है sign bit इनके साथ क्या होने वाला है देखो यह तो लोज यह यहां पर यह यहां पर यह यहां पर अब यहां क्या आएगा यहां zero append करेंगे हम इसमें जिरो पन्ट करेंगे कि या फिर ये आएगा क्या होगा क्या होगा आ बस गई क्या करें सची आप तो बोले से जिरो होता है अवे हमने बोला था लेकिन वह शिफ्ट के लिए एक हमसा अर्थमेटिक नहीं लोजिकल याद रखो गल्दिया नहीं पालने का वरना तो गेट में confusion इसमें यह ही आएगा इस तो क्या हो जागा वन बन देखो यह लोश्ट तो होता है इसके लोश्ट देखो तो होता है जैसे कि वह शुब्स हाई तो मैं इसको आपको फोड़ी सी और फिल देना चाहता हूँ दिलाओं, देखो, अगर कोई number है, number, जैसे की, जैसे कोई number है, लट असे अभी unsigned number है, unsigned number, हमें कोई sign, tension लेने की जरूरूत नहीं है, तो लट असे यह number is 13, 13 को binary में कई से लिख होगे, 12 plus 1 या 8 plus 5, 8 plus 5 लिखते हैं, 8 कैसे हो गया, 1, 0, 0, 0, it is 8, and 5, 1, 0, 1, 0, 1, so 13 के हो गया, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, let us say it is big number, big number, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 bit number, तो यहाँ क्या append होगा, 0 क्यूं unsigned है, sign तो हही नहीं, अगर sign होता, तो क्या होता, bit extension, sign bit extension, जो मैं पढ़ा चुका हूँ, आपको digital logic designing में, अगर आपको नहीं आथा, तो प्लीज देख ले, वो काफी important concept है, sign bit extension, हम padding करते हैं उसमें, zeros की or ones की, पहले या बाद में, बाद में तो खर 0 यह पैंड करते हैं, पहले हम क्या करेंगे, MSP को क्यूं करेंगे, अब यह देख लेना काफी लंबी कहानी उसकी तो अगर हम इसमें shift operation करीं, तो देखो, value कहान आती है, value कहान आती है, यह 8 बीट था, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, अब यह 0 तो लोस्ट, यह 0 यहां आ गया, यह वला 0 यहां आ गया, यह वला 1 यहां, यह वला 1 यहां, यह वला 0 यहां, यह वला 1 यहां, और last में, last में 0, तो अब ये क्या नंबर बन गया ये नंबर क्या बन गया अब देखो जीरो प्रस जीरो ये टू ये फोर ये कितना हो गया सुरी ये एट है ये कितना हो गया 16 16 प्लस एट इन दोनों में कोई relation है इन दोनों में कोई relation है 13 इंट टू इकोई तो 26 हाँ 26 अब देखो ये क्या आया 13 इंट तू क्यों आया बई तू क्यों आया देखो अगर हम कोई number लिखते है 30 13 अगर हम इसके पीछे 10 लगा दे मतलब क्या हुआ लिखते है लटर से 13 है यहा तो आपको दिखने का नहीं है यह लिखते है लटर से 13 है तो क्या होने मला है अगर हम इसमें shift operation लगाए left तो last अगर हम binary की बात करें binary की तो binary में क्या हो रहा है 13 इंटू 2 अब decimal में base कितना होता है 10 binary में कितना हो गया 2 2 की power 1 अगर हम एक shift left करेंगे तो number 2 से multiply हो जाएगा अगर दो बार shift से multiply करेंगे 13 इंटू 2 पावर 2 अगर 3 नमर कर दिया तो 3 अगर 4 नमर कर दिया तो 13 इंटू 2 अगर loss नहीं हो रहा तो अगर loss of data हो रहा तो आपको देखना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि कितना value आने वाला है ठीक है आपको कुछ feel आया हो तो हम आगे बढ़ें ओके अब rotate operation देखो shift क्या था shift operation में हमने क्या किया था यह था जो भी था arithmetic था logical था यह bit loss हो रही है according to arithmetic इसमें क्या होता है कुछ loss नहीं होता इसमें जो होता है इसमें यह होता है इसका माल इधर और यह आइसे मतलब ही ऐसे चला ऐसे यहां आगया बास गूम गया एक circle में data loss नहीं होता जो MSB थी वो LSB बन गई और जो यह वाली थी MSB बन गई एर इसे एक shift होगी इसे कहते है rotate इस गूल जाओ गूम जाओ गूम जाओ इस तरह से चारा गूम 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 गू सा था हमने ऐसे गुमाया? ऐसे या फिर ऐसे गुमाद हो इसे गी आ यह कुन सा था? लेफट, कि हमने ऐसे हुमाद या तो यह कुन सा हो गया राइट लेफट Walk Thailand हैं राइट लेट के दो टैप होते हैं कौन से रोटेट वीज कैरी एंड डोटेट वीडाओ जया होता है किसके अंदर जब भी कोई सिस्टम में carry generate होता है तो यह own हो जाता है, set हो जाता है set मतलब होता है, तो last time set का मतलब होता है कि one हो जाता है and loaded without carry इसमें हम carry के बारे में देखते ही नहीं है carry एक यह तरका operation बना रखे हैं आए यह चीज़े पढ़ होगे तो आपको समझ में आएगा left carry, left with carry, right with carry, left with carry, left without carry, right without carry इस देख लेना, तो यह कोई ज्यादा है नहीं है oh, boom के आया है types of rotate with carry, rotate without carry, बाता चुका होगा है हाँ, summary, summary क्या होगी? तो यह operations कितने तरके होगे? shift, एक shift, एक rotate shift में क्या होगया? loss of data loss of data, rotate में क्या होगया? goma, वापिस goma, वापिस यह होगया, rotate operation shift में logical and arithmetic logical arithmetic अपको बता है यह generally किसमे होता? unsigned number में या पिर data communication में किसमे होता? unsigned number में left, right, left, right here, अब rotate with carry, rotate without carry carry क्या होता? एक flag, एक register, जिसमें carry की value होती है अगर सिस्टम में का दूजी दो नंबर हमने add कि है और carry generate हो रहा है तो it will be stored in carry flag carry register, flag is a current register टेंशन लो, flag इस रिस्टर समझनी या रहा सब अगले कुछ chapters में आपको समझ में आ जाएगा जब हम addressing mode और सिप्यू के बार में कुछ पढ़ेंगे तूसरा क्या हो गया? rotate with carry rotate left with carry rotate right with carry next, rotate left without carry rotate right without carry यह तो simple simple चीज़े हो गई अब चलते हैं हम अपने main topic की तरफ क्या करते हैं? क्या पढ़ना है? Addition operation on sign data Addition? Addition करना है लोकि Addition का थोड़ा साम briefs देखते थे यह एक दव तीज जागी हमने एड़ किया इसने कुछ आया यह पर इसका वुज आया यहाप इसका वुज आया यहाप लेट इससी 11 पर 11 इसमें साइन नमबर है, 101, 101, MSB के आइसकी, 1, मतलब नेगटिटिव नमबर है, इक कॉन सा नमबर होगा, निकाले तो, 4-1, यह होगा, 3, अगर यह निकाले, तो इक इतना होज जाएगा, 1, क्यों, साइन, साइन, इसमें, साइन, तो पहले, तो इसमें इसले साइन, तो पहले उसे देख लें, अगर हम इसको एड़ किया तो कितना आएगा ? माइनस का 4 आज़िए लेकिन अगर हम इसको एड़ करते हैं तो कितना आए ? 1 प्लस 1 कितना आया ? 2 2 को binary में कैसे लिखते है ? 1 0 तो 0 आगया है हमें carry का 1 1 का 1 आगया and 1 का 1 आगया अगर यह number देखें 1 0 2 with a sign of negative यह हो गया 2 कॉम्प्लिमेंट को दुबारा से कॉम्प्लिमेंट करके उसकी रियल वेल्यू निकालना अब आना कैसी यह था minus 4 आ क्या रहा है ? minus का 2 यह तो गड़बड है यह तो गड़बड है अब यह दूर कैसे होगी ? यह दूर ऐसे होगी सारे नंबर सेम सेम बिट के होनी चाहिए देखो जी अब हमने यह किया यह अगर minus 1 है इसको हमने लिखा है binary में 1 इसको extend कैसे करेंगे ? Sign bit extension के true कैसी ? 1 1 कैसे बताया था मैंने ? उस ही नहीं उस ही नहीं तो इन दनों को add करते है 1 1 1 1 2 0 0 1 2 0 1 1 3 3 1 1 1 1 3 1 1 1 1 0 4 1 1 0 1 1 12 3 2 3 3 4 4 1 विदा साइन ओफ माइनस का तो यह अगे माइनस फोर आप साही हुआ ना बात यह सब चीजे तो है मैं थोड़ा बेसिक बताया लेकिन यह सारी चीजे हम डिसक्स करेंगे किसमें दिजिटल लोजिक डिजाइनिंग में DCD एडिशन, Binary एडिशन, बहुत सार चीजे करेंगे, adder, subtractor, थोड़ थोड़ शर्किट भी देखेंगे इनके बना बना के, using gates अब ही तो थोड़ा बुच समझ लो, अच्छा है, अगर समझ में आया है तो याद रखना की, they must be equal in size, अगर नहीं होगे तो आंसर गल्स आएगा, यह एक्जम्पल है, छाप लोगर छापना चाहो, pose करके, load, stop कर दिया मैंने, अब छाप लोग अब हम next क्या देखने वाले, smile, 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 समाज में आ रहा है तो please smile and like तो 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 अब हम कह गएंगे, अब हम कह गएंगे multiplication techniques, yes, अब हम बढ़के अपने technique की तरफ, हम क्या पढ़ने वाले थे, boots multiplication, लेकुन उससे पहले हम क्या देख लें, multiplication techniques, केते तरह के multiplication techniques हो सती है हम तो डरगे हमारी पिच्छे से rocket निकला, किने तरके होगे, फीन तरेके, shift, add, repetitive, add and both, multiplication, लेकिते हो सबसे पहले बात करते हैं, repetitive, admission, admission नहीं, addition, ही, क्या बोल रहा हूं, admission किसका कराना है, मेरा तो admission हो चुका, हम, तो आपने, आपने कभी बच्पर में बच्चों को देखा है या बच्चे रहे हो, मेरा मेरा बोलती है, फिस्टीन के टेबल लिखो, फिस्टीन, वें जा, फिस्टीन, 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 तो इसे कहते हम, repetitive addition, for example, आपको निकलना है, फिस्टीन, इन्टू, नाइन, तो फिस्टीन को एक बार एड़ किया, दो बार एड़ किया, तीन बार एड़ किया, फोर बार एड़ किया, फाइव बार एड़ किया, ये एड़ करते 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 कितनी बार एड़ किया, आपने नाइन टाइम्स, इसे कहते हम, repetitive addition, ये हम generally कब करते हैं, कब करते हैं, जब टेटा छोट्टा हो ये भी छोट्टा हो या फिर ये छोट्टा हो यसे कि अगर बात पर लो 10108 अरी बानरी नहीं था ये डेसिमल है इसको हम करने इंटु टू तो इसको इससे जोड़ दो ये अगया है 2021 अहा है फज़ो जो आज़ो जिश साल जलजी लेया मेरा तो कोचिंग का कामी निस चल रहा है मेर तो बच्चे इडियो जेक ते नहीं ओफ्लांग बच्चे आनि रिए 2020 कितना जंदा साल है और वन ने इसमें क्या क्या इंस्टोलिशन कर दिया तो लो कोई नहीं SHIFT & ADD हाँ जी कुछ नोट भी लिखा है DURING NOTE ऐसे नहीं नोट है DURING THE EDITION OF MULTIPICATION 2 NUMBER YES वरी IMPORTANT बास वरी IMPORTANT बास देखो अगर हम EDITION किया था हमने 2 NUMBER का तो maximum data कितना रहता है N PLUS 1 BIT यहां कितना रहता है जैसे कि हमने किया 3 INTO 3 यह कितने BIT का होता है 11 यह कितने BIT का होता है 11 तो 2 और 2 2 BIT यह भी 2 BIT अगर हम इंको multiply करें 9 9 कितने BIT का होता है 1011 यह कितना रहता है 4 BIT 4 BIT maximum data इतना ही आ सकता है अगर आप 4 INTO 4 करो तो देखो तो 4 कितना होता है 3 BIT हो गया यह 3 BIT हो गया तो maximum 2 BIT को 2 BIT से multiply किया तो maximum 2 N BIT का result answer आ सकता है This is point to be noted Your Honor कर ले note Next क्या जी हाँ जी Preparative addition method is used when operands are in smaller value चोटी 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 जैसे की बताया था कितना 100 चोटा ही हो at least उसमे वरना तो भाया एड करने बैटो के 1000 times 1000 time को 1000 times 2000 number को 2000 into 1000 को इसके से करोगे खेरी तो simple सा अगर आप देख लो 18496 into 26489 अब कौन सा कौन सा किसमे कितनी बार एड करोगे बहुत बड़ा हो जाएगा तो यह तो हम तभी यूज करते हैं जब number छोटे हो बड़े हो तो नहीं करने के अब बात करते हैं shift and addition technique here shift left operation is used and यह अच्छा ठीक है इसको देखते हैं इसको देखते हैं shift and addition technique shift and addition सब सबले देखते हैं हम हम क्या करें 13 into into 7 करते हैं 13 into 7 इसका क्या मतलब हुआ 13 into herd plus 3 इसका क्या मतलब हुआ 13 into herd plus 2 plus 1 अगर हम इसको देखे 13 into 4 plus 13 into 2 plus 13 into 1 1 अब देखो यह 4 से multiply हो रहा है मतलब 2 की पावर 2 यह 2 की पावर 1 यह 2 की पावर 0 अगर हम इसको दो बार left shift करते है तुई तुई इसको एक बार left shift करते है तुई इसको एक भी बार ना करें और इसको फिर add कर दें यह होता है shift and add technique चलो देखते हैं जैसे कि अगर हम करते थे बच्पन में multiply 12 into 14 क्या किया इसको इससे multiply के अगर हम इसको बाइनरी में multiply करें 7-3-3 कितना होता है जो पहले multiply करते है 21 आगे 2 91 answer है जी 91 91 आना चाहिए अगर हम देखें 13 को कैसे लिखते है 101 यह होता है 8 12 13 11 तो किसे multiply करें 7 से 11 देखो जी अगर हम इसको इससे multiply करते है तो 101 1 ठीक है अब हम क्या अगरते है नीचे वाले में क्या करते है एक left shift हम यह करो समाग करते थे एक left shift operation है हम इसको छोड़ रहे हैं यह क्याया 101 अब हम हम दो left shift करते हैं अगले में इत्पन वाली बात है याद रखना हम 11 110 11 11 1 यह आ गए आपकी बात अब देखो अब देखो यह कितना हो गया यह अगर हम दो left shift कर दे तो 13 into 4 हो गया यह कितना हो गया 13 into 2 हो गया and यह 13 into 1 हो गया यही बात कर रहा था इनको addition to आपकादी लोगे 1 हो गया यह 1 हो गया 12 into 0 हसला का 1 1 2 3 का 1 असला का 1 1 2 3 का 1 1 10 कुछ गरब देखो गया यह आ गया 1 यह आ गया 1 20 111 111 10 अगर आप देखो तो 12 2, 8, 16, and 64, अगर हम इनको एड़ करें, 24, 25, 26, 27, 64 प्लस 27 कितना आ गया, एक, 9, लेखो जी, 91, 91, सेम आंसर आ रहा है, अगर आपको ये मेथड, रुखो ओ, जड़ा, मुहम क्या फॉन, अगर आपको ये मेथड नहीं आता, तो ए, क्या पड़ा आपने वजपन से, आसान तो है, अगर आपको ये मेथड़ा आता है, तो कुणची बढ़ी बात होगी, आसान तो है, अब हम बात करते हैं, किसकी बूच मुल्टिप्लिकेशन है, अगर ना समाझ में आ रहा है, अगर in this method, cultivation must be unsigned, yes, unsign होना चींग है, क्यूँ, अगर हम देखीं, हमारा answer क्या था, 1, 10, ऐसे बुच है था ना, nain, 1, 64, 0, 16, 8, 0, ठीक है, चो भी था, ऐसा answer था, and ये क्या है?, baz jae होती तो क्या होता ही?, negative number होता, but, इसमें क्या हारा है?, positive number, so they must be unsigned Remember, in shift and addition technique, numbers must be unsigned हम जी, तो अब चलते हैं, अपने मेन टोपिक की तरफ, क्या था? अरे, shift and addition, ये तो बता दिया है, मैंने इस लाइड इसे छोड़ी ते कि मैं को समझा तो को समझाते हैं, वो मैंने वाइड बोर्ड पर समझाते हैं तो अब चलते हैं, मैंने में टोपिक क्या साथ? पूस मुल्टिप्लिकर, उसे फ़ल एक गेट कोशन देख लेते हैं, जो गेट कोशन है, हमने देखा भी था, किसमें आया था ये, ये आया था हमारा डिजिटल लोजिक डिजाइनिंग वी कोशन, गेट कोशन है, ज्यादा ट एट, एट से मल्टिप्लाइ कर दिया, तो वो नमबर क्या आयगा, क्या करो, एक तो मैठड ये हो गया, इसको पकड़ो, उठाओ, एंड, देखू, क्या देखोगी, कि नमबर क्या आ रहा, मल्टिप्लाइ करके, इसको पहले बाइनदी से किसमें करो, डैसिमल में, बाइन कॉम्पलिमेंट, क्यूंकि 2's is commitment है , Abu S, and Ms b is what is我 इसकी , f है , with an 1 1 negative number है , इसका 2's कॉम्पलिमेंट निकालो , इसका बारेऊ remains , रेक्षिव्भिय कृंडो है , मॐतलो है 8 रे ऐर से , या एक तरीकह यह ho सकता है इसमें shift operation कर से , कितने ? 3 shift , तो यह कोजी कर्पती है फिर एफ एट सेवन बी एच तो क्या है यह बताता है हेग्जाडेसिमल नंबर है कोई नहीं बी कितना होता है एग्जाडेसिमल में कितनी बिट होती है हग्जाडेसिमल में लावल भूल और फट की सिटार नंबर होता है वह बट होता है वह अगर एक प्रचंफ को ऑनी नंबर होता है जाड़ यह दिककत चार लृत काने वाली तो गडिकत आने वाली थी तो अगर इन यह बम एग्जाड बाल कि यह फोघ्टों सब्सक्राइब कर एपको करनी क्या है, shift operation कोन सी करनी है? arithmetic की logical, not sine beta का कोन परिग है? arithmetic shift arithmetic shift आपने कर दी, arithmetic shift कर दी तो क्या आया? देखो, यह तो ऐसी रहा तो one को one one आ गया, यह loss हो गया, यह यहाँ, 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 यहाँ यहाँ बाकि येसी उतार दो 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0 actually मैं थी थीन बिट गायब कर दो थीन बिट गायब हो गही एक एक क्या करना सारी एक साथी गार दो अब हमें shift operation भी कितनी बार करना पड़ेगा 3 बार तो हमारी थीन बिट जाएंगी एक ये गई ये गई ये गई ये गई तो यह तो वना गया फिर 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1 अब कितने बिट हो गई है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 बट है किसा 16 बिट तो 3 bit ke upend ho jayenge, 0 0 होंगी na, क्य fitnessshave operation है, fruit यित toen है and..and..and this is 1..2..3..4..1..2..3..4..1..2...3..4 1..2..3..4, 1..2..3.,4, 2..4.. यह लिए आञे, 8, यह कितना आगिया, 12…10…opath.. 10, 11, 12..? 13.. 13 मतलब d.. यह कितना आगिया, 3.. यह कितना आगिया, 8 जब 12 मतलब 12 मतलब A B C 9 10 11 12 मतलब आगया C कितना आगया नमबर नमबर आगया C 3 B 8 H इतना नमबर आगया किस-किस का ही अंसर आया सर्जी मेरा अरे मेरत वही आपका भी कितने को आया ही अंसर आगया तेकर आंसर गया येस अब हम चलते हैं Boots Multiplication तो Boots Multiplication पढ़ने से पढ़ने से पहले तो डेख लेखते ही है क्या इट इट गिवस एक्सिलेंट पर्फोर्मेंस मेहन और इस हैंविद स्रेंग जिरो और वैंज या जिरो जो जो तो जो मोस्तली या वनसो मोस्तली ऐसा क्यूं देखेंगे अभी देखेंगे आपको समझ में भी आएगा इट इस उज़ ओनली फोर साइन डेटा इस साइन डेटा के लिए उस होता है अनसाइन के लिए ट्राय करना चाहो तो कर लिया लेकिन क्या यह फरक पढ़ना है अनसाइन के लिए तो बहुत साथ जीजे है शिफ्ट कर दो, प्रोटेट कर दो, असाँ-असाँ तेकि इस साइन के लिए सब्सी दिक्कत आ जाती है इस बोट ओपरेंड मस्क भी साइन और जो रिजल्ट आएगा वो कितना आएगा मैक्सिमुम कितना हो सकता है अरे बताय दो था मैल्टिप्लिकेशन में 2N bit का होता है तो मैं इतना ही रहेगा मैक्सिमुम bit is 2N bit इस जेनरेट बुस कोड़ ओफ मल्टिप्लिकेशन बुस कोड़ मल्टिप्लिकेशन क्या है अब भी देखेंगे लेकिन हाँ इसी के उपर काम करता है इसका अल्गोटिदम भी देखेंगे लेकिन पहले इसके थोड़े basics देख लो according to boot code the multiplication is added or subtracted multiplication नहीं है actually मैं multiplicand होता है multiplier होता है एक होता है multiplicand एक होता है multiplier जो से a into b अब यह क्या है जो हम multiply कर रहे है अर यह हम मुल्टिप्लाइर जो हम multiply कर रहे है तो इसको यह वाला है यह वाला number होने का ठीक है कैसे होता कैसे होता अब ही हम बताता अब यह देखते हैं कि boots code हम बनाते कैसे है for generating boot code it always scan from lsb to msb जैसे कि यह हो गया 1 2 3 4 5 1011 0011 यह lsb to msb scan करेगा boot code बनाने के लिए boot code बनाने सीख लो काफी आसान है लेकिन हाँ इसी के उपर dependent है सबसे पहले तो हम क्या करते है एक यह तो number होगे आपका जो भी था 10110 011 इसमें सबसे पहले एक 0 append करते है क्यों क्योंकि boot code इन दोनों combination के उपर dependent करेगा अगर हमने ऐसे बना दे तो boot code की digit कर जाएगी एक कम इसलिए हमने क्या करते है लास्त में 0 append कर लिया और इससे अंतर exactly perfect आता है कोई दिक्कत नहीं है इस method के अंदर तो देखो जी अब हम boot code निकालने वाले है कैसे निकालेंगे अगर 1 से 1 यह फिर 0 से 0 आ रहा हो लेट असे आपका नंबर 01010 आपने append किया 0 यह तो 0 से 0 आ रहा हो यह फिर आप देखेंगे भी देखेंगे भी देखेंगे इस case में क्या आएगा boot code 0 मतलब 0 का मतलब क्या होता है multiplier is going to be edit at 0 time अभी आप समझ लो थोड़ा से देखो आपको सब समझ में आएगा मुझे पता आपको थोड़ा जीब लग रहा होगा अभी आप देखो अभी अच्छे समझ में आगा मैं पूर समझा दूँगा अपने 0 लिख लेगा boot code इसका मतलब क्या होता है आपको 0 times अगर इसके बाद shift करना है right shift वह सब देखेंगे वाहिल scanning 1 to 0 मतलब अगर ऐसे कैसे बता हूं वाहिल scanning 1 to 0 मतलब अगर ऐसे scan करते हुए इस तरह का combination आ रहा है यह आपने scan किया left से right 1 0 इस combination आ रहा है तो क्या होगई क्या होगई यह होगा plus 1 boost code आ जाएगा plus का 1 while scanning from left to right it goes 1 to 0 sorry 0 to 1 0 to 1 ऐसा combination आया तो हम इसमें क्या करेंगे 1 minus 1 तो यह आ जाएगा minus 1 ठीक है and to scan always bit is 0 यह दो बता चका हूंँ तो देखते हैं एक boost code बनाके 1 0 1 0 1 1 1 1 एसा कुछ है तो हमने क्या किया एक 0 append कर लिया अब यहां से हमने scan किया minus 1 1.0 1.0 0.0 0.1 01.0 1 0 में कितना आ जाएगा Lets से प्लस का 1 and 0 1, 0 1, कितना जाएगा कितना ओपरिशन ? आज बोलो, माइनस का 1 तो अब इसको आज रख सकते हो, अगर कोमपिनेशन 1 जिरो हाए, तो MSB कितनी होती है, 1, negative होती है, तो negative 1 अगर 0 अगर 0 हाए, MSB कितनी है, 0 है, तो 0 का मतलब का था, पोलस और यह 1 क्या हो गया 1 अगर 0 1 है combination तो आप प्लस 1 करोगे अगर 1 0 है combination तो आप माइनस 1 करोगे अब यह 0 1 प्लस 1 माइनस 1 क्या है यह हम जब algorithm पढ़ेंगे तो आपको समझने में आ जाएंगे ओके तो यह होगे boots multiplication का हम boots code कैसे बनाते हैं तो आप देखते है boots multiplication देखो एक तो हो गया आपका multiplier एक हो गया multiplicand जो multiplier होता है वो तो हमारा क्या होता है जो multiply हो रहा है जैसे कि अब देखो m into q suppose m क्या है आपका 110 q क्या है 101 इसमें आपको कुछ bits लेने पढ़ेंगे इससे a हो गया m हो गया q हो गया count अब एक क्या है अब देखो मैंने बचाया था कि जो maximum digit होती है bits होती है कितनी होती है 2n bits इसमें n कितनी है 3 तो हमें कितना लेने पढ़ेंगे 6 bit तो actually में हमने एक extra जो register है वो 3 bit का इसलिए लिए है कि data 2n bit का आ सकता है यह हो गया दूसरा क्या है जी आपका q जो multiplier है 101 तीसा क्या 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 क्यू minus 1 यह क्या है special bit starting में कितनी होती है 0 0 append करते है बूस कोड बनाते होए इसमें हम क्या रखेंगे starting में 0 count क्या है number of bits कितने time आपको operation करने है कितने time operation करने है तो सबसे पहले देखते है अगर पहला combination क्या है 10 10 क्या हुआ तो 10 है तो क्या अगर 10 है तो मैंने बताया था क्या करेंगे minus operation minus operation किसका होगा किसका होगा देखो A में से हम minus करेंगे किसको M को A में से M को minus करने का and उसके बाद हम क्या करेंगे right shift arithmetic shift right या जटने का arithmetic shift right और count को क्या कर देंगे 1 minus arithmetic shift right और count 1 minus ठीक है करें चलो जी करते हैं अब यह हो गया अब क्या है इची 1 0 क्या करेंगे हम क्या करेंगे A में से A minus M A कितना है 0 0 0 इसमें A minus M करेंगे 1 1 0 इसमें 0 minus किया तो 0 1 में से 1 गया अब इसको minus कैसे करोगे पर देखो सा minus की basic concept समझे लो अगर देखो 1 minus 1 0 है 0 minus 0 0 है 1 minus 0 1 है and 0 minus 1 ये क्या होता है 1 with a borrow of 1 जैसे कि आप minus करो 8 में से आप 9 minus करो तो यहां से आप क्या लेते हो ये borrow ले लेते हो ये कितना हो चाथा है 18 इसी तरह से एक borrow लेता है अब यहां पर सारे 0 0 0 है तो ये हां से एक borrow लेगा ये हां से एक borrow लेगा बड़ो लेने का मतलब है क्या जाएगा नेगट्टिव नंबर ओके तो यहां से बड़ो लिया तो एकितना हो गया वन-जिरो इसने इसको बड़ो तो खेट देगा है 1-0 मैंसे 1 गया 1 1 मैंसे वन गया 0 आ गया यह नंबर 1-0-1 ओके अब 101 लेखते हैं कितना आ गिया 1-0-1 1 1 0-10-1- and here I'm going to do 101 कि अब हम क्या करेंगे शिफ्ट वारी आइट उपरिशन साइन बिट तो कॉंस्टेंट रहेगी जिरो यह जिडिरो आया यह वन आग एह जिरुर आया यह बना गया अब यह बना गया तो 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 हमारा पहले इंसे हो ए खटम मसें पहले कितना था एन इन कितना था यहां था तरी BRA 시면 अब तर मीह फिर वापिस यह पे आए चांट इक्वल ड़ुल ऐह नहीं अगर तो वापिस से जाओ यहां पर चेक करो इन दोनों की value फिर से यह क्या है 0 1 अब हम क्या करेंगे पिलस 1 अब हमें क्या करतो 1 1 0 add add करोगे तो कितना आएगा 1 1 1 0 0 1 1 1 0 1 अरे यहां and 1 0 1 it is आ गया 1 1 1 and 0 1 0 यहां कितना अब क्या गर हो गया shift right arithmetic अब यह तो same रहने आए 1 यह वन आ गया यह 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 0 आ गया यह वन आ गया यह 0 आ गया अब आपने देखा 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 तो अब n की value कितनी आ गई n की value आ गई 1 मतलब आप last operation करना है अपने एक operation यहां हो गया एक operation यहां हो गया अब last operation क्या देखना है तो यह कितना है one zero again one zero again minus का one minus का one तो हम इसमें करेंगे one one zero minus करेंगे one में zero किया zero sorry कितना है गया यह गया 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 यह कितना है गया ए Przyb meक गड़ना अब हमां ऱ्इशिफ्ट यह रहेगे यह यह हां गया है यह यहां अगया यह हां गया मतलब कितना आ गया कि बैको यहा लिखते हैंaltres 0, 0, 0, 1, 1, 0 अब यह कितना आ रहा यह कितना आ रहा wajr로 Baldwin 0 just a 4 अब यह कितना है mean , , now यह कितना है 108 , कितना रहा minus ka 3 अब इन दूनों को multiply करो minus 2 into minus 2 यह कितना रहा माइनस का सिक्स तो यह दोनों सेम सेम आ गया इजी था ज्याद़ टुफ तो नहीं था हम्म आई होब आपको चमझ में आया होगा नहीं आया हो तो प्लीज मुझे कमेंट करें मैं थोड़ा सा और अच्छे सेक्ष्टन करने की कोशिस कारूंगा अब कुछ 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 क्यों कुछ क्यों कुछ कोशन नहीं करोगे तो ओच हमझ में कईसी आई का कईसी आई का करें ऑपके अब देखें अब देखें इन नंबर ओफ एडिशन हम जी एक बात और अब गेट के अंदर आपसे कुछ वो तो पूचे का नितने बड़े बड़े अल्गोरिथम्स तो गेट में क्या पूचे का जो आपका बूट्स कोड़ जेनरे हो रहा है उससे उपर उसके उपर कुछ इस पूचे का उसलिट जैसे कि आप देखो नंबर ओफ एडिशन एंड सब अब देखो यह तो है नोप नोपरिशन अब कितने एडिशन हुए के वल एडिशन हुआ और दो सब्स्टेक्शन हुए और दो सब्स्टेक्शन हुए फिसमेस क्या इसमें इसमें अगर हम 0 लगा लें तो कितना सिच्पा प्लेस का 1 और यह फिर से माइनट 1-1 , plus 1 , plus 1, minus 1, plus 1 ,, minus 1, minus 1 . 1 2 3 3 2 minus operation हो गए 2 plus operation हो गए बाकी टो यह कितने है 0 0 0 बाकी तो कुछ मतला भी नहीं होना बाकी तो बस मजरे लेने के लिए है तो, मैंने आपको कुछ चीज समझ में आ रही है मैने आपसे एक बस टार्टिम में बोला था कि कि अगर नंबर केवल 00000 या फिर 111111 तो परफॉर्मेंस काफी अच्छा आएगा क्यूं अगर हमने रास में 0 अपेंड किया तो कितना आ गया सब 00000 बूत कोड़ अभी 00 का मतलब क्या है कोई addition और subtraction होना नहीं केवल shift right shift right operation होएगा इसके अंदर भी इसके अंदर भी क्या हमने 0 लगाया यहां कितना हो गया मैंनस वन हो गया बागे तो 00000 इसमें क्या हो गया जिरो एडिशन अपरेशन एंड बन माइनस अपरेशन अब इसमें तो लंका लग गई यह कितना हो जागा यह तो जिरो हो गया एडिये माइनस वन फ्लेस वन माइनस वन माइनस वन माइनस वन वन अब जितने वन जरू जरू अल्टरनेट है उत्रा जाजा हमारा क्या लगेगा ओपरेशन से उतनी थोड़ी परफॉरमेंस ख़िम हो जाएगी I hope आपको थोड़ा थोड़ा समझ आने लगा होगा अब चलते हैं next question की तरफ the possible number of operation needed to perform at, आप लिख दो, at lsb at lsb in boost multiplication can be अब जैसे कि हमने देखा number, यहां यह क्यों सा हो गया lsb, इस पर कौन सा operation हो सकता है हम 0 तो append करेंगे तो कौन सा operation हो सकता है पॉन सा हो सकता है, देखो यह हो गया, one अगर हमने देखा one, zero तो कौन सा हो गया, minus one है मतलब एक, एक subtract operation अगर हमने यहां रख दिया zero, तो कि हो zero, zero का मतलब कितना होता है zero, no operation यहनि कि कोई operation नहीं तो क्या हो सकता है, addition और subtract और no operation, नहीं जी एडिशन तो होई नी रहा, एडिशन और नोपरिशन, नहीं जी, सब्ट्रेक्ट और नोपरिशन, हन जी, यह सही आंसर है, या तो सब्ट्रेक्ट होगा, या फिर नोप, कुछ नी होने का, कुछ भी नी होने का, अब हम चल दे हैं अपनी next question की तरह, अगर आपको समझ में आय हो तो ठोको लाइक, yes, इस question को थोड़ असा try करके देख लें, मजा आने वाला है, if n is the number of addition needed in the both scheme, n is number of addition operation and m is number of subtract in the both scheme relation, तो m and n के बीच में, relation, करें, okay, thank you, करते हैं, अब यह क्या होगा, n क्या है, addition operation, m क्या है, subtract operation, subtract operation, छोड़ चोड़ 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 एक्जम्पल लेते हैं, देखो जी, one, zero, one, इसमें देख लेते हैं, अगर हम इसमें zero append किया तो, यह कितना हो गया, negative, यह कितना हो गया, positive, यह कितना हो गया, negative, ठीक है, और हम देखते है, one, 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 इसके इंदर, यह zero, यह कितना हो गया, negative, बागि जीरो, zero, मदलब एक negative operation तो starting में होना ही होना है, एक negative operation starting में must है, मदलब या तो negative होगा या no operation, तो एक negative तो especially, exactly greater than positive operation हो सकता है, and उसके बाद एक तो ज़रूर हो गया कि हाँ या तो negative ही होगा, या zero, मदलब no operation होगा, उसके बाद अगर हम देखे, उसके बाद अगर अगर अल्टरनेट नमबर भी लेते हैं plus minus plus minus plus minus plus minus तो क्या होगा? हमेजा एक negative operation पोजिटीव operation से जादा रहेगा अब प्राने ग्जेंपल्स कोल के देख लो प्राने ग्जेंपल्स कोलो उसमें जितने भी आ रहेते 2 subtraction 1 addition, 3 subtraction 2 addition, 2 subtraction 1 addition, 4 subtraction 2 addition, 3 addition, इस तरह से आले से, तो हमेशा क्या रहने वाला है, क्या रहने वाला है, जो आपका subtract operation है, subtract operation या तो बढ़ा होगा, addition से, या फिर equal to भी हो सकता है, क्यों, starting में क्या हो जाए, no operation हो जाए, no operation, देखो जैसे कि हो जाए, no operation हो जाए, 0, 0, इस तरह से हो गया, अललला, यह हो गया, अगर हमने देखा, 0 लगाया, तो क्या हो गया, 0, यह है, 0, यह कितना हो गया, यह कितना हो गया, अब minus का 1, यह कितना हो गया, plus का 1, अब यह and यह, अब equal होने हैं, इसके अंदर, तो equal to भी हो सकता है या फिर इसमें देखो इसमें देखो, ये minus 1 और ये कितना है, plus 1 तो इसमें कितना हो गया, एक जादा तो क्या कह सकते हैं It is your answer समझ में आया, I hope समझ में आगया होगा चलें, आगए चलें हाँ जी अब बूट कोड ओफ 8 बिट 4 decimal number minus 57 कैसे निकालो के, हाँ हाँ करो, ततत थिया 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 करो करो अब आजी, minus 57 इसको निकालने के लिए अब क्या गरने वाले हो क्या गरने वाले हो, बढ़ाओ बढ़ाओ क्या, हाँ जी, decimal very good, किसने बोला, कमेंट करें किसने बोला, decimal सबसे हम निकालेंगे इसका decimal, decimal कैसे निकाले 57, 2 के किसके पास है 32 के पास है तो 32 मेंसे कर हम 57, minus करते हैं तो कितना आया, 32 कितना आया, कितना आया, 5 5 मेंसे 3 गए 5 मेंसे 3 गए इतना है कैसे हो ज़े रहे हो 25, तो 32 आएगा 0, 2, 4, 8, 16, 32 25 को कैसा लिखोगे 16 plus 9 लिखो 16 को, 0, 2, 4, 8 16 हो गया 0, 8, 0, 0, 1, 25 16, 8, 24, 8, 25 1, 0, 0, 1, 1, 1 अब यह आगया प्लस का 57 फ्लस का यह माइनस का नहीं है माइनस का कईसे निकालोगे 2's कॉम्प्लिमेंट किस में लिखोगे Boots Multiplication किस में लिखते है 2's कॉम्प्लिमेंट 2's कॉम्प्लिमेंट याद रखना जो अगर positive number होगा इसी तरह भी हमारे negative number आएंगे कर निन चुं पे हम उनको गोंको सब को दोस गंपलिमेंट में ही डिनोट करते हैं ओके बागी तो आगी जरो जरो हैं थो ए मतना हम जाना हम कि इतना लिखना में 8 वित एक दो, तीन, चार, पॉंट चैर, साथ हांट ये आगई 8 bit 8 bit आगई, तो अब हम इसमें क्या निकालेंगे? बूज कोट कैश का? 11000111 बूज कोट निकालने क्लिये हम क्या करेंगे? 0 append ये कुछ नहीं है भाई, ये के मरें 2s complement निकालना है अगर आपको समझ में आया तो अपने आप two's commitment निकालो किसका प्लस 57 का ओके तो यह हमने एक append कर दी यह कितना आ गया starting में minus का 1 फिर 0 फिर 0 फिर कितना है plus का 1 फिर 0 फिर 0 यह कितना है minus का 1 अललललल फिर 0 तो कितना है 0 minus 1 0 0 plus 1 0 0 minus 1 तो यह किस से match खा रहा 0 minus 1 0 0 नहीं यह तो नहीं है क्योंकि है अपी 0 है 0 1 0 0 0 यह यह answer है आपका भी answer है यह जद़ टफ कुशन नहीं है ऐसे कुशन ही आते हैं इसके जद़ टफ नहीं आने वाले आगे बढ़ती है find the boots multiplication for the following boots leader leader है? और number हो गए? sorry boots code निकालो कैसे निकालोगे अब आप सोच रहोगे यार यह तो बड़ा typical चीज है जैसे आपने किया हो जैसे हमने निकाला सा क्या पहले binary निकाला फिर plus 1 minus 1 से करके अरे ओओ आप इसका उल्टा करना है अगर plus 1 है तो हम इसको 0,1 करेंगे अगर 0 है तो 1 से 1 कितना आ रहा होगा तो 1 से 1 होगा अब हम क्या करने वाले plus 1,0,0 minus 1,0 यह क्या होता है यह होता है यह होता है 1,1,2,4,8,16 अब यह कितना आ रहा plus 16 यह कितना आ रहा minus 2 कर दो 8 कितना आया plus 14 अब उस मेतर से निकाल लो कि इन में से किसका है यह boost code इसका है अगर आप इसका boost code निकालो तो यह ही आएगा एक तरीका तो यह होगी है कि आप जो मैंने करके दिखाया अभी एक number निकाल इस number का दुवार से back back वापिस जाओ जाओ जिस तर समने निकाला था इसका boost code बनाओ उसके बाद boost code से क्या निकालना है हमारे जो number आ रहा है तो number को यह जो जुरू ही एसको कितना है प्लेस का 16 तो रगा दो अड़े प्लेस कहां से आ रहा है इसी की इसी की यह जो number यही दे रहे है यह मुझे काफी easy लगा इसलिए मैं यह लगा दिया अब इस question में देखो है करें मैनस का मैनस का मैनस का 1 है हां अब आट चाह मैनस का 12 है प्लेस ओन अगया मैनस का 11 है बिल्कुल गलत आंसर है, बिल्कुल ही गलत, क्यों? भाई सहब ये देखो, माइनस 1 और माइनस 1 क्या साथ साथ आ सकते हैं, कैसे? कैसे आएंगे माइनस 1 माइनस 1 साथ है? 0, माइनस 1, 0, प्लस 1, इसका क्या रहा हुआ? 0 का मतलब 9 अपरिशन, क्या इसा? 0, 0 की 1, 1, 0, 0 की 1, 1, starting भी 1 से हो रही है plus किसा है हो सकता है यह क्या हो सकता है पहला digit 1 हो plus का कैसे देखो अगर 0 0 होगा तो 0 अगर 1 0 होगा तो क्या हो जाएगा minus कर भी 0 1 कैसे हो जाएगा हम 1 तो append करते ही नहीं है हम तो केवल 0 यह append करते हैं अब समझो यही पूछता है gate अगर नहीं समझ में आया तो दुबारे से देखो दुबारे से करो यह ऐसे काम करो कि यह तो गलत हो जाएगा इसका आंसर क्या आजाएगा नोट पोसिबल नोट पोसिबल यह अंसर भी गलत है यह अंसर भी गलत है यह अंसर भी गलत है अब बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं, अगे क्या है, क्यो क्या है, अब क्या है, यह सफिरोटे हैं, यह उन भावते हैं, एक क्या है, अब क्योंट करतो है।최़ा सफिरों-ग आपेट Youtube. कर लो ठीक है तो आज की क्लास नहीं तक रखने का i hope आपको समझ में अच्छा आया होगा with a really smile and यह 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 important यह क्या है यह लाल लाल कुछ करना है आपको करने का करना and ये भी करने का ये भी करने का ये तो चलो आज की लाज नहीं तक ही रखती हैं बाब आए